अभिषेक, एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहेंगे और वो ये, एक तो ये मामला जो है वो कोर्ट में चल रहा है, दूसरा ये कि अयोध्या के नाम पर, राम मंदिर के नाम पर दिल्ली से लखनऊ तक सत्ता बीजेपी ने पाई, लेकिन अगर वो ये सोच रही है कि कृष्ण के नाम पर उत्तर प्रदेश में फिर से सत्ता पाई जा सकती है, तो आपको लगता है क्या, क्योंकि आप ग्राउंड पे रहते हैं, ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं, आप चप्पे चप्पे से वाकिफ हैं, वहां पे लोगों का मिजाज समझते हैं आप, तो क्या लगता है क्या कि कृष्ण के नाम पर फिर से उत्तर प्रदेश में सत्ता वापसी हो सकती है, वो भी उस समय में जबकि कई ज्वलंत मुद्दे पहले से वहां पर हैं, जिसमें कि किसान मुद्दा अभी एड एड अप है एक तरीके से, किसान मुद्दा भी अभी वहां पर चल रहा है उत्तर प्रदेश में, और तमाम तरह की बातें जो अभी हमने की जिसमें महंगाई है, बेरोजगारी है, शिक्षा है, ये तमाम तरह के मुद्दे पहले से एग्जिस्ट कर रहे हैं। अभिषेक।
देखिए श्वेता, आ, आ, ये जो आ, मथुरा का मुद्दा है ये बहुत, आप इसे इमीडिएट सिर्फ ना समझें कि ये सिर्फ 2022 के चुनाव का मुद्दा है। मथुरा का का जो एजेंडा है ये अभी आगे चलेगा। मंदिर बनने के साथ ही, राम मंदिर बनने के साथ ही, कॉरिडोर बनने के साथ ही ज्यादा फोकस मथुरा पर आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है और हमें ऐसे बयान आगे दिखाई देते रहेंगे। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि इस मुद्दे की वजह से बीजेपी 2022 का चुनाव लड़ लेगी इस मुद्दे पे, या फिर इस मुद्दे को बहुत बड़ा कर दिया जाएगा, 2024 में बहुत बड़ा हो जाएगा, ये मुझे नहीं दिख रहा। लेकिन बीजेपी को अगर आप देखें तो बीजेपी इस मुद्दे को आ, सीधे तौर पर न तो छू रही है न उठा रही है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से एक माहौल बना है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और ब्रज का इलाका जिसमें किसान किसान जो है वो नाराज रहे, जाटों की एक बड़ी नाराजगी सामने आई, तो बीजेपी जरूर, क्योंकि बीजेपी ने अगर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जीत हासिल की थी तो उसका इफेक्ट जो था वो जो मुजफ्फरनगर के दंगे थे उसके बाद बीजेपी एक बड़ी ताकत बनकर उभरी और बिल्कुल ध्रुवीकरण के बाद वो माहौल बना था। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कहा यह जा रहा है कि इस वक्त बीजेपी की स्थिति मजबूत नहीं है और पश्चिमी और ब्रज का जो ये क्षेत्र है ये कहीं ना कहीं ऐसा क्षेत्र है जिसमें जाटों की तादाद ज्यादा है, जिसमें हिंदुओं की तादाद ठीक ठाक है। तो ऐसी स्थिति में बीजेपी 2022 में जरूर ध्रुवीकरण चाहेगी कि 2017 की तरह, 2019 की तरह जो वोट है वो बिल्कुल उसके बटे नहीं। अनरेस्ट है, किसानों का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, गाय और सांडों का, खेतों का मुद्दा है, इसके अलावा महंगाई का मुद्दा है। तो इन तमाम मुद्दों के साथ साथ अगर ये इमोशनल मुद्दे उठते हैं और इससे कहीं कोई ध्रुवीकरण होता है तो वो बीजेपी को फायदा पहुंचाएगा, ये मालूम है। लेकिन सीधे तौर पर भाजपा अभी ऐसे मुद्दों को उठाने से दूर है, बच रही है, लेकिन जो दूसरे एलिमेंट हैं उनका निशाना इस पर जरूर रहेगा।